चलिए दोस्तों, स्वागत है आपका एक और वीडियो में। इस वीडियो में बात करने वाले हैं redmi note 12 series के बारे में, जो कि इंडिया में हाल ही में लॉन्च हुई है। इस सीरीज में आपको तीन स्मार्टफोन लॉन्च हुए हैं, Redmi Note 12, Redmi Note 12 Pro और Redmi Note 12 Pro Plus। तो दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे इन तीनों स्मार्टफोन के फीचर्स के बारे में, क्या क्या इसके फीचर्स हैं और कितने प्राइस में ये आपको मिलने वाले हैं। दोस्तों बात करें Redmi Note 12 फ़ोन के बारे में, तो इस फ़ोन में आपको 6.6 इंच की सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलने वाली है, 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट और साथ में 1200 निट्स की पीक ब्राइटनेस इस फ़ोन में आपको मिलने वाली है। दोस्तों ये जो फ़ोन है Qualcomm Snapdragon 4 Gen 1 processor के साथ में लॉन्च हुआ है। ये जो प्रोसेसर है U F S two point two storage को सपोर्ट करता है और L P D D R four X RAM को। दोस्तों ये जो फ़ोन है Android 12 M I U I 13 operating system पर रन करता है। इस फ़ोन में आपको दो साल तक ऑपरेटिंग सिस्टम अपडेट्स मिलती रहेंगे, साथ में चार साल तक सिक्योरिटी अपडेट्स इस फ़ोन में आपको मिलती रहेंगी। बात करें कैमरा के बारे में, तो इस फ़ोन में आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप मिलेगा, जिसमें कि जो प्राइमरी कैमरा है वो 48 मेगापिक्सल का है, साथ में 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर है, साथ में 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर है और 13 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा इस फ़ोन में आपको मिलेगा। और साथ में दोनों ही साइड के हम जो स्मार्टफोन है उससे फुल एच डी प्लस वीडियो को शूट कर सकते हैं तीस एफ पी एस। इस फ़ोन में मल्टीपल मोड्स मिलने वाले हैं फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी के लिए। इस फ़ोन से आप स्लो मोशन वीडियो शूट कर सकते हैं, टाइम लैप्स शूट कर सकते हैं, पोर्ट्रेट इमेजेस शूट कर सकते हैं और भी मल्टीपल मोड्स इस फ़ोन में आपको मिलने वाले हैं। ये जो फ़ोन है दो वेरिएंट में लॉन्च हुआ है, four G B RAM, one twenty eight G B internal storage और दूसरा जो वेरिएंट है वो है six G B RAM, one twenty eight G B internal storage. दोस्तों इस फ़ोन में आपको dedicated S D card slot मिलेगा, जिससे कि आप इस फ़ोन की इंटरनल स्टोरेज को एक्सपेंड कर सकते हैं अप टू वन टी बी तक। दोस्तों बात करें नेटवर्क और कनेक्टिविटी के बारे में, तो ये जो फ़ोन है फाइव जी फ़ोन है जो कि मल्टीपल बैंड्स को सपोर्ट करता है। इस फ़ोन में आपको ब्लूटूथ 5.1 का सपोर्ट मिलता है, एन एफ सी इस फ़ोन में है और जी पी एस भी इस फ़ोन में आपको मिलने वाली है। दोस्तों इस फ़ोन में जो आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिलने वाला है वो साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है। इस फ़ोन में आपको पाँच हज़ार एम ए एच की बैटरी मिलेगी और इस फ़ोन के साथ में आपको 33 वाट का फास्ट चार्जर मिलने वाला है। दोस्तों बात करें इस फ़ोन के प्राइस के बारे में, तो इस फ़ोन का जो बेस वेरिएंट है four G B RAM one twenty eight G B, इसका जो प्राइस है वो है सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे। और जो इसका दूसरा वेरिएंट है six G B RAM one twenty eight G B internal storage, इसका जो प्राइस है वो है उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे। दोस्तों बात करते हैं इस सीरीज का जो दूसरा स्मार्टफोन है Redmi Note 12 Pro phone. तो इस फोन में आपको 6.6 इंच की सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलेगी, जो कि एडेप्टिव रिफ्रेश रेट के साथ में आती है। ये जो रिफ्रेश रेट है 30 हर्ट्ज से 120 हर्ट्ज तक वेरी करेगा और इस डिस्प्ले के साथ में 900 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलने वाली है, 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट और ये जो डिस्प्ले है H D R ten plus को सपोर्ट करती है। दोस्तों ये फ़ोन है MediaTek Dimensity one zero eight प्रोसेसर के साथ में लॉन्च हुआ है। ये जो प्रोसेसर है U F S two point two storage को सपोर्ट करता है L P D D R four X RAM को। बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम की तो ये जो फ़ोन है Android 12 M I U I thirteen operating system के साथ में आपको मिलने वाला है। बात करें कैमरा के बारे में तो ये जो फ़ोन है ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप के साथ में आता है, जिसमें कि 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर है और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर है। साथ में 16 मेगापिक्सल का जो कैमरा है वो सेल्फी के लिए इसमें दिया गया है। रियर कैमरा सेटअप से 4K वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं 30 एफ पी एस तक और फुल एच डी वीडियो 60 एफ पी एस तक। रियर कैमरा सेटअप में आपको मल्टीपल मोड्स मिलने वाले हैं फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी के लिए, जिसमें कि आप स्लो में वीडियो शूट कर सकते हैं, टाइम लैप्स आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। साथ में ब्लॉग मोड इसमें आपको मिलने वाला है और भी बहुत से मोड आपको इस फ़ोन में मिलने वाले हैं। दोस्तों फ्रंट कैमरा से हम 4K वीडियो को तो रिकॉर्ड नहीं कर सकते हैं, लेकिन फुल एच डी वीडियो ज़रूर रिकॉर्ड कर सकते हैं 60 एफ पी एस तक। साथ में इसमें भी आपको मल्टीपल मोड्स मिलने वाले हैं जिनका यूज़ आप कर सकते हैं। ये एक 5G फ़ोन है जो कि मल्टीपल बैंड्स को सपोर्ट करता है, साथ में ब्लूटूथ 5.1 मिलने वाला है और इसमें जो फिंगरप्रिंट सेंसर है वो साइड माउंटेड होने वाला है। ये फ़ोन भी पाँच हज़ार एम ए एच की बैटरी के साथ में लॉन्च हुआ है। इस फ़ोन के साथ में आपको 67 वाट का फास्ट चार्जर मिलने वाला है। ये जो फ़ोन है तीन वेरिएंट में लॉन्च हुआ है, six one twenty eight G B, eight one twenty eight G B और जो तीसरा मॉडल है वो है eight G B two fifty six G B. दोस्तों इस फ़ोन का जो बेस वेरिएंट है six one twenty eight G B, उसका प्राइस है नौ चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे और जो इसका दूसरा मॉडल है eight one twenty eight G B, उसका प्राइस है छब्बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे और जो इसका तीसरा वेरिएंट है eight fifty six G B, उसका जो प्राइस है वो है सत्ताईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे। दोस्तों बात करते हैं इस सीरीज में जो तीसरा फ़ोन है Redmi Note 12 Pro phone. इस फ़ोन में आपको 6.67 इंच की सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में, और ये जो रिफ्रेश रेट है वो 30 हर्ट्ज तक 120 हर्ट्ज तक ऑटोमेटिकली एडजस्टेबल है। 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट, 900 निट्स की पीक ब्राइटनेस और ये जो डिस्प्ले है वो एच डी आर टेन प्लस को सपोर्ट करती है। ये जो डिस्प्ले है गोरिल्ला ग्लास 5 से प्रोटेक्टेड है। दोस्तों अगर बात करें प्रोसेसर की तो ये जो फ़ोन है मीडियाटेक डायमेंसिटी 1080 प्रोसेसर के साथ में लॉन्च हुआ है। ये जो प्रोसेसर है U F S two point two storage को सपोर्ट करता है L P D D R four X RAM को। ये जो फ़ोन है Android 12 M I U I thirteen operating system के साथ में आपको मिलने वाला है। इस फ़ोन के साथ में आपको 2 ईयर्स तक सॉफ्टवेयर अपडेट मिलने वाले हैं, साथ में 4 इयर्स तक सिक्योरिटी अपडेट मिलते रहेंगे। दोस्तों बात करें कैमरा के बारे में तो ये जो फ़ोन है रेडमी का पहला फ़ोन है जिसमें कि आपको 200 मेगापिक्सल का कैमरा मिलने वाला है। इस फ़ोन में आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप मिलेगा जिसमें कि 200 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर है और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर है, साथ में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा आपको मिलने वाला है। रियर कैमरा सेटअप से हम 4K वीडियो को शूट कर सकते हैं 30 एफ पी एस तक, फुल एच डी वीडियो 60 एफ पी एस तक और साथ में मल्टीपल मोड्स मिलने वाले हैं जिसमें स्लो मोशन मोड है, ब्लॉग मोड है, साथ में टाइम लैप्स शूट कर सकते हैं और भी मोड्स इस फ़ोन में आपको मिलने वाले हैं। दोस्तों ये जो फ़ोन है एक 5G फ़ोन है जो कि मल्टीपल बैंड्स को सपोर्ट करता है। इस फ़ोन में आपको जीपीएस मिलने वाली है, एनएफसी मिलने वाली है, थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक मिलने वाला है और साथ में जो फिंगरप्रिंट सेंसर है वो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर इस फ़ोन में होने वाला है। ये जो फ़ोन है उनचास सौ अस्सी एम एच बैटरी के साथ में लॉन्च हुआ है। इस फ़ोन के साथ में आपको 120 वॉट का फास्ट चार्जर मिलने वाला है। दोस्तों बात करें इस फ़ोन के प्राइस के बारे में तो ये जो फ़ोन है दो वेरिएंट में लॉन्च हुआ है, eight G B two fifty six G B और twelve G B two fifty six G B. इस फ़ोन का eight G B two fifty six G B variant उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे में आपको मिलने वाला है और जो दूसरा वेरिएंट है twelve G B two fifty six G B उस फ़ोन की जो कीमत है बत्तीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे होने वाली है। अगर आप इस सीरीज़ के किसी भी फ़ोन को लेने की प्लानिंग कर रहे हैं तो ये जो फ़ोन है फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल होंगे और साथ में जो शाओमी का ऑफिशियल स्टोर है एम आई डॉट कॉम उस पर अवेलेबल होंगे। तो बस इतना ही इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें।